पहले क्या होता था कि जब कोई व्यक्ति घर से बाहर जाता था, चाहे अपने व्यवसाय के लिए या नौकरी के लिए या फिर कोई शुभ कार्य के लिए या फिर कोई परीक्षा देने के लिए, तो घर के सभी सदस्य उसे शुभकामनाएं देते थे, उसे आशीर्वाद देते थे कि उसे अपने कार्य में सफलता मिले। उसे कहते थे कि dahi शक्कर खाकर जाओ, मंगलेश लेकर जाओ, यानी गुड़ खाकर जाओ, कुछ नहीं तो चाय पीकर जाओ कि आपको अपने कार्य में सफलता मिले। लोग इसे अंधविश्वास कहते थे। समय बदला, लोग शिक्षित हुए। अब समय इतना बदला कि जब कोई व्यक्ति घर से निकलता है तो उसे एक थैली पकड़ा दी जाती है। घर का कूड़ा कचरा उस थैली में होता है। कहा जाता है कि इसे किसी तीन रास्ते पर या चार रास्ते पर फेंक देना, घर का कचरा है, इसे आप बाहर फेंक देना। अब देखिए, जो व्यक्ति घर से कूड़ा कचरा लेकर निकलेगा, जो घर की गंदगी लेकर जाएगा, क्या उसे कार्य में सफलता मिलेगी? क्या ये विश्वास है? वो जो हमारे riti rivaj थे वो अंधविश्वास था। घर से dahi शक्कर खाकर निकलना ये यदि अंधविश्वास है, ये गलत है, तो घर से कूड़ा कचरा लेकर निकलना क्या ये सही है? जो व्यक्ति घर से कूड़ा कचरा लेकर निकल रहा है वो आगे जाकर भी गंदगी फैलाएगा।